इस हेडिंग को देखिए जरा, इसकी लंबाई बिल्कुल अमिताभ बच्चन तरह है। Thermodynamic scale of temperature इसका नाम है। क्या नाम है? Thermodynamic scale of temperature. इसका दूसरा नाम है Kelvin scale of temperature, इसका तीसरा नाम है absolute scale of temperature और इसका मेन नाम है work scale of temperature. मतलब टेम्परेचर को नापने के लिए एक स्केल बनाया गया, उसी का ये तामझाम है। इसका पहले मतलब समझ लीजिएगा। देखिए, टेम्परेचर को नापने के लिए सबसे पहला जो प्रयास किया गया, हो सकता है इसके पहले भी किया गया हो, वो सेल्सियस साहब ने किया था। सेल्सियस साहब ने, उन्होंने देखा कि भाई जो पानी होता है ना वो फ्रीज हो जाता है, एक विशेष उस पर फ्रीज होता है। तो उन्होंने एक मरकरी थर्मामीटर बनाया था। एक मरकरी लिया एक उस ट्यूब में और फ्रीज, जब फ्रीज हो रहा था पानी, फ्रीज हो रहा था, फ्रीज्ड वाटर नहीं, जमा हुआ पानी, उसका टेम्परेचर कितना होता है, माइनस भी हो सकता है, ठीक है, जिसमें जम रहा होता है उसमें टेम्परेचर कितना होता है, ज़ीरो। तो वहाँ पर थर्मामीटर को ऐसे किया, डिप किया, और जहाँ पर मरकरी रुक गई उस स्केल को उन्होंने कहा ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है। और बॉइलिंग वाटर में लगा तो वहाँ पर जब रुका तो उसका नाम दिया गया हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड को सौ भागों में बांट दिया, हर एक भाग को उन्होंने कहा वन डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। जबकि इसके लिए अब कंडीशंस होती हैं कि भाई खौलते हुए पानी का टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री होगा ज़रूरी नहीं है, है नहीं है ज़रूरी। अगर आप लोगों को नहीं मालूम होगा, पहले जो दाल होती थी वो बटुइया में पकाई जाती थी, खुला बर्तन होता था, अभी तो कुकर आ गया है। कुछ पानी का सिस्टम होता था, हमारे मामा जी के यहाँ हम थे तो वहाँ पर था कि उनके यहाँ से अगर पानी इस वाले कुएं के पानी से नहीं दाल पकेगी, उस वाले कुएं के पानी से दाल पक जाएगी। तो एक लोगों के यहाँ पानी लाना पड़ता था दाल पकाने के लिए। क्यों? क्योंकि हो सकता है जिस कुएं से दाल नहीं पक रही थी उसमें कुछ ऐसी चीज़ मिक्स हो, ऐसे भाई मिनरल है ना उसके अंदर से, अर्थ के अंदर से निकल रहा है, जिससे उसका बॉइलिंग पॉइंट जल्दी हो जाता था, जल्दी उबलने लगता होगा। अब पता चला कि दाल तो हंड्रेड डिग्री के ऊपर पकनी है और पानी उबल गया सत्तर डिग्री पे ही, वो वाला पानी हंड्रेड पे उबलता होगा। अगर वही चीज़ आप लेकर के चले जाइए हिल एरिया में, तो हिल एरिया में बॉइलिंग पॉइंट पे क्या फ़र्क पड़ता है? बॉइलिंग पॉइंट घटता है बढ़ता है? बढ़ता है। ये मालूम है क्या? इसे बता रहा हूँ, मालूम है। अरे वाह, सुनिए ध्यान से। तो प्रेशर पे क्या फ़र्क पड़ता है? प्रेशर घटता है, यही मालूम है आपको पहले से। बोले नहीं बढ़ा दो, कोई अंदाज़ा लगा रहे हैं। प्रेशर किस वजह से पड़ता है आपके ऊपर? एटमॉस्फेयर की वजह से, एटमॉस्फेयर की गैसेस की वजह से प्रेशर पड़ता है ना। तो जब हिल एरिया पे जाते हो तो वहाँ पर क्या होता है, गैसेस कम हो जाती है, ज़्यादा हो जाती हैं? कम हो जाती हैं। जब गैसेस कम हो जाएंगी तो प्रेशर क्या हो जाएगा?
मतलब दिमाग कितना बढ़िया दिमाग लगा रहे हो, मतलब गैसेस आपके ऊपर प्रेशर डाल रही हैं, ये है ना। और जब आप हिल पे चले गए, वहाँ पर गैसेस कम हो गई, तो कम हो गई, ज़्यादा ताकतवर हो गई, घट गया ना, तो प्रेशर वहाँ क्या हो जाता है, घट जाता है, तो बॉइलिंग पॉइंट भी घट जाता है, भी घट जाता है, मतलब जो पानी यहाँ पर 100 डिग्री पे खौलता है वहाँ 70 पे खौलने लगता है, तो 70 पे खौलना शुरू कर देगा तो दाल पकेगी नहीं। इसीलिए प्रेशर कुकर बनाया गया। प्रेशर कुकर में क्या होता है, प्रेशर बढ़ जाता है, बहुत हाई प्रेशर होता है, वो हाई प्रेशर होने की वजह से उसमें बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है, यानी पानी जो प्रेशर कुकर, कुकर के अंदर खौलता है ना, वो 100 पे नहीं खौलता है, 150 पे खौलता होगा। तो बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होने की वजह से दाल जल्दी पक जाती है, एक ही सीटी में पक जाती है, ठीक है। तो ये सब स्केल्स बनाए गए, ठीक है। लेकिन मजबूरी ये थी, एक रेजिस्टेंस थर्मामीटर बनाया गया, रेजिस्टेंस को मेजर करके आप थर्मामीटर से Temperature नापते थे। एक, अ, गैस थर्मामीटर बनाया गया, Temperature के साथ साथ गैस का वॉल्यूम चेंज होता है, उसको देख करके हमने Temperature नापना शुरू किया। लेकिन एक दिक्कत हमारे सामने ये आई कि जैसे हम जब मरकरी थर्मामीटर से किसी बॉडी का Temperature नाप रहे थे, तो ये था मरकरी थर्मामीटर, और इसमें जब नापा तो हमने देखा कि ये इसने 70 डिग्री सेंटीग्रेड बताया, मान लेते हैं। इसमें क्या हुआ कि मरकरी का वॉल्यूम चेंज होता है। अब वॉल्यूम चेंज होता है, मजबूरी है कि आपने मरकरी को एक ट्यूब के अंदर भर रखा है। अब वॉल्यूम में लेंथ ब्रेथ हाइट सब चेंज होनी चाहिए ना, लेकिन ट्यूब के बाहर तो निकल नहीं सकता वो, तो क्या चेंज आपको दिखाई पड़ता, हाइट। लेकिन अब वही चीज आप प्लेटिनम रेजिस्टेंस से नापोगे तो देखा 70 नहीं दिखा रहा है, वो 60 दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि प्लेटिनम वहाँ लगा हुआ है, प्लेटिनम की अपनी कैरेक्टरिस्टिक होती है Temperature के साथ, Temperature के हिसाब से वो अपना रेजिस्टेंस चेंज करता है, ठीक है, सॉरी रेजिस्टेंस के हिसाब से वो Temperature मेजर करता है। तो हमने देखा कि अलग-अलग थर्मामीटर से बॉडी का Temperature नापने पर अलग-अलग मेजरमेंट देता है, तो ये स्केल ठीक नहीं है। इसके लिए केल्विन साहब ने फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamic पर बेस्ड एक स्केल बनाया जिसका नाम रखा गया Thermodynamic Scale of Temperature, ठीक है। चूँकि केल्विन ने बनाया था इसलिए इसको कहते हैं Kelvin scale of temperature. तुम बनाते तो होता तो खुशी स्केल ऑफ Temperature, हम बनाते तो एपी स्केल ऑफ Temperature. चूँकि उन्होंने Temperature को एब्सोल्यूट नाम दिया था इसलिए इसको absolute scale of Temperature कहते हैं। चूँकि यहाँ पर work done by thermodynamic system का यूज किया गया है इसलिए इसको कहा गया work scale of temperature. तो पहले तो इस हेडिंग का मतलब समझ में आ गया, ठीक है। तो पहले तो हम इसमें ये लिखाएँगे कि भाई हमारे पास जो थर्मामीटर अवेलेबल हैं, जैसे डिजिटल थर्मामीटर आप यूज़ करते हैं, किस कॉन्सेप्ट पे वो काम करता है? जब वो आपकी बॉडी पे लगाया जाता है तो एक चोन उसमें होती है ऐसे, उसमें से वो गर्म होती है, उसके अंदर लगा होता है रेजिस्टेंस, वो रेजिस्टेंस के हिसाब से Temperature मेजर करता है। लेकिन ऐसा नहीं कि जो मेजर करेगा वो सही मेजर करेगा, उसमें भी एरर होती है, मरकरी वाले में कम होती है फिलहाल। तो लिखो कहानी, मतलब यहाँ उद्देश्य ये नहीं कि मरकरी गलत रीडिंग दे रहा है, उद्देश्य ये है कि किसी बॉडी का मरकरी स्केल से नापने पर, रेजिस्टेंस थर्मामीटर से नापने पर, गैस थर्मामीटर से नापने पर सब Temperature अलग-अलग मेजर कर रहे हैं। मतलब यहाँ पर Temperature को मरकरी की कैरेक्टरिस्टिक डिसाइड करती है, रेजिस्टेंस वाले पे रेजिस्टेंस डिसाइड करता है, यानी कि उस सब्सटेंस की कुछ प्रॉपर्टी पे डिसाइड करता है। तो हमने एक ऐसा स्केल बनाया जिसमें उस सब्सटेंस की प्रॉपर्टी पे वो डिसाइड ना करे। तो पहले कहानी लिखिए। There are various types of thermometer, there are, अब लिखेंगे नहीं बोर्ड पे, लिखने में बहुत राइटिंग गंदी होती है, तो इस वैसे बड़ी अच्छी राइटिंग है। There are various types of thermometer such as, such as mercury thermometer, mercury thermometer, M E R C U R Y, thermometer, thermometer. Number दो, ए, इसमें लिखिए, नंबर ना लिए, gas thermometer, gas thermometer. Next platinum resistance thermometer, platinum, platinum resistance thermometer etcetera. To measure the temperature, to measure the temperature. अब इन थर्मामीटर से जब हम Temperature मेजर करते थे तो Temperature मेजरमेंट इन सब्सटेंस की प्रॉपर्टी पर डिपेंड कर रहा था। तो लिखिएगा Temperature measurement, Temperature measurement with above said thermometer, जो ऊपर बताए गए हैं, विद एबव सेड मतलब ऊपर जो बताए गए हैं उनके बारे में बात हो रही है। Temperature thermometer, Temperature thermometer, sorry, Temperature measurement with above said thermometer depends upon the properties, depends upon the properties और नेचर, प्रॉपर्टीज कहो या नेचर कहो, प्रॉपर्टीज और nature of the substance, of the substance which varies with temperature, which varies with temperature.
ठीक है, पहली बात तो ये दिक्कत आई, ये दिक्कत हो रही है। थर्मा मरकरी अपने हिसाब से मेजर करेगा क्योंकि उसकी अपनी अपनी एक नेचर है कि किस Temperature पर कितना उसका वॉल्यूम बढ़ना है। जो आपका प्लेटिनम रेजिस्टेंस अपने हिसाब से करेगा कि किस टेम्परे-, किस रेजिस्टेंस के हिसाब से क्या मेजर करना है, कितना रेजिस्टेंस चेंज करना है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम की वजह से हमको एक ऐसा स्केल बनाना, बनाना, बनाने की मतलब रिक्वायरमेंट आई कि जो प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल पे डिपेंड ना करे। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, दस, दस it becomes necessary, it becomes necessary to define a scale temperature, uh, to define a scale of temperature, to define a scale of temperature which is independent, which is independent, independent of the properties of substance used, independent of the properties of substance used। ठीक है, इसके लिए सामने आए, चूँकि मैं उसमें था नहीं, मेरा जन्म नहीं हुआ था, नहीं मैं ही सामने आ जाता, उसमें कैल्विन साहब का जन्म हो चुका था। कैल्विन सामने आए, उन्होंने first law sorry Carnot engine पर बेस्ड एक थर्मामीटर बनाया। पैराग्राफ चेंज करके फिर लिखिए, Kelvin introduced, Kelvin, Lord Kelvin का नाम था, Kelvin introduced a new scale of temperature based upon, based upon the working of Carnot's engine, Carnot's engine called absolute scale, called absolute scale, या इनके absolute thermodynamic scale of temperature, absolute, देखिए एब्सोल्यूट स्केल और thermodynamic scale of temperature और work scale, absolute scale और Thermodynamic Scale और work scale. This scale is independent of properties of any substance. This scale is independent of properties of substance. इसके लिए इन्होंने लफड़ा क्या किया, उस लफड़े के बारे में पहले बात कर लीजिए, कैसे उसको बनाया इन्होंने, ठीक है। अच्छा, चूंकि ये यूज क्या किया, कार्नो इंजन। कार्नो इंजन जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, ठीक है, लेकिन चूंकि उनको इंजन नहीं बनाना था, उन्होंने एक कार्नो इंजन कैसे लिया जरा समझिएगा, सावधान। उन्होंने दो इंजन लिए, उन्होंने कहा ये कार्नो इंजन है, इंजन नंबर ई वन, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। यहां पर एक सोर्स लिया उन्होंने, यहां पर लिया source S O U R C E लिया, इसका Temperature लिया टी वन। कहीं कहीं पर थीटा वन लिखा हो तो कंफ्यूज ना होना, क्योंकि Temperature को थीटा से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और ये क्या कर रहा था कि यहां से हीट एब्जॉर्ब कर रहा था और यहां पर एक सिंक ले ली, और ये सिंक है, और इसका Temperature लिया टी टू, और ये थोड़ी हीट यहां पर रिजेक्ट कर रहा था और थोड़ा वर्क भी कर रहा था। यही तो कार्नो इंजन का कंसेप्ट होता है। तो उसने क्यू वन हीट यहां से एब्जॉर्ब की और डब्ल्यू वन किया वर्क, और क्यू टू किसके इक्वल होगा, Q one minus W one reject कर दिया सिंक में, ठीक है। कितनी हीट यहाँ इसको मिल रही है, क्यू टू, यानी इसको क्यू टू हीट मिल रही है, लेकिन Temperature इसका चेंज नहीं होगा। लेकिन हीट कितनी इसके पास रहेगी, क्यू टू। अगर ये किसी और को देना चाहेगा तो कितनी हीट देगा, क्यू टू देगा, क्यू टू तो इसके पास है ना, ठीक है। वो हम गए चाचा हीट दे दो, कहीं लो क्यू टू, और थोड़ी दे दो, कहीं इतनी हमारे पास है ही नहीं, अगर तो क्यू टू ही है। इसके बाद एक दूसरा इंजन लिया उन्होंने, इसका नाम दिया ई टू। यहां से उसने हीट एब्जॉर्ब की, कितनी एब्जॉर्ब करेगा, क्यू टू ही करेगा, क्योंकि क्यू टू ही सिंक के पास हीट थी। और ये थोड़ा सा वर्क किया इसने, डब्ल्यू टू वर्क किया, और यहां पर एक और सिंक थी, सिंक, इसका Temperature था टी थ्री, इसने यहां पर हीट ट्रांसफर कर दी क्यू थ्री, किसकी इक्वल होगी, Q two minus W two. यहां समझ में आ गया। तो इसकी एफिशिएंसी निकालेंगे, इसकी एफिशिएंसी निकालेंगे। फिर एक ऐसा इंजन लिया जो यहां से यहां पर ये हीट ले रहा था और यहां ट्रांसफर कर रहा था, ठीक है, डायरेक्ट, वो बाद में बात करेंगे, पहले दो इंजन ले लेते हैं। तो जरा पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, let E one and E two be two reverse Carnot engine. E one and E two are two Carnot's reversible Carnot engine, reversible Carnot engine, reversible Carnot's engine. अब शुरू हो जाओ। लेकिन E one works between temperature T one and T two, ये सिंक सोर्स सब मालूम है क्या है, इसमें लिखा हुआ है। E one works between temperature T one and T two, E one जो है टी वन टी टू के बीच में वर्क कर रहा है, T one and T two, takes heat Q one from source Take heat Q one from source. देखो अगर समझ के लिखोगे तो टफ नहीं है इसका मैथमेटिकल प्रूफ, ठीक, सब पढ़ा हुआ है आपका, लेकिन डायग्राम बेस्ड ही है, ध्यान समझिएगा। Take heat Q one from source and does work W one and reject heat Q two to the sink, and reject heat Q two to the sink at temperature T two. तो अगर मैं आपसे कहूं कि इसकी इफिशियंसी क्या होगी, its efficiency, its efficiency, spelling गलत लिख दी क्या, E double F I, efficiency क्या होगी, eta is equal to eta one मान लेते हैं, तो ईटा वन क्या होता है, इफिशियंसी का फॉर्मूला क्या होता है, अब ये अगर नहीं मालूम गड़बड़ है, one minus Q two upon Q one is equal to one minus T two upon T one होगी। जरा समझिएगा, क्या मैं ये कह सकता हूं कि इसकी इफिशियंसी Temperature पर डिपेंड कर रही है, यानी हम कह सकते हैं कि इसकी इफिशियंसी Temperature का फंक्शन है। भाई Temperature के टर्म में आंसर आएगा ना, तो इसको हम लिख सकते हैं function of T one and T two कह सकते हैं हम, ठीक है। अच्छा, अगर हम इसको जरा कैलकुलेट करने जा रहे हैं, इसको इसको कैलकुलेट कर रहे हैं, तो one minus Q two upon Q one is the function, small F लिख रहे हैं, function of T one T two है। अब कैसा फंक्शन है वाला की बात है कि T one square plus T two आया है, ये आया हुआ है ना, T one minus T two upon T two, तो जो भी आ रहा है वो टी वन टी टू के टर्म में आ रहा है, इसलिए उसको फंक्शन लिखा गया, ठीक है। अच्छा, अगर हम वन को इधर ट्रांसफर कर दें, ए सॉरी एफ को इधर ट्रांसफर कर दें, तो one minus F T one T two is equal to Q two upon Q one कह सकते हैं, यानी कि हम लिख सकते हैं Q two upon Q one is equal to one minus F T one T two. अगर Q one upon Q two लिखें तो क्या होगा, Q one upon Q two, तो ये वन अपान में आ जाएगा, one minus F T one T two. अच्छा, ये जब कैलकुलेट करोगे तो ये भी तो टी वन टी टू के टर्म में आएगा, नहीं आएगा, तो इसको हमने लिख दिया capital F T one T two. ये इक्वेशन नंबर वन आया, पहले इंजन के बारे में ये हमने कैलकुलेशन किया। समझ में आई बात, समझ में आई बात? तो इसको हम कहीं नोट, ये समझ में आ रहा है ये एफ, एफ क्यों लिखा जा गया है, भाई टी वन टी टू के टर्म में तो आएगा ना, तो उसको हमने लिख दिया कि capital F T one T two है, यानी F T one T two का फंक्शन है ये, ठीक है। इसको हम कहीं क्वेश्चन बना के रखे दे रहे हैं, हमको जरूरत पड़ेगी बाद में, ठीक, हम उधर लिखे दे रहे हैं इसको। अब हम कहेंगे भाई इसी प्रकार से जो ई टू है वो T, T one, T two और टी थ्री के बीच में काम कर रहा है, तो लिखिए सिमिलरली, अब उसमें हम प्रूफ नहीं डायरेक्ट लिखेंगे, similarly engine E two Engine E two works between temperature T two and T three, मतलब इसके लिए जो ये वाली सिंक है सोर्स का काम करेगी। Works between temperature T one and T two, takes heat Q two, takes heat Q two, does work W two and reject heat Q three to the sink. So अगर मैं डायरेक्ट कर दूं, देखो यहां पहले तो आपने Q one upon Q two बराबर is the function of T one T two लिखा था, पहले वाला ही क्वेश्चन लिखे थे ना आपने, लिखिएगा ये लिखा था। तो यहाँ क्या आप कैसे देखिए, पहले आपने क्यू वन लिखा था फिर क्यू टू लिखा था, तो क्या यहाँ आप Q two upon Q three नहीं कर सकते हैं आप? और ये फंक्शन किसका हो जाएगा? अब फंक्शन दो होंगे तो इसको आप एफ डैश मान लो या कुछ भी मान लो या एफ ही लिख दो, यानी टी टू टी थ्री का फंक्शन ये होगा, इक्वेशन नंबर टू ये होगा नहीं होगा? T one T, T two T three का फंक्शन होगा ना ये।
टी थ्री है ना, तो टी टू
क्या, क्या हमने गलत लिखवा दिया क्या?
आपने इंजन टू
ए, अच्छा अच्छा नहीं, टी टू टी थ्री लिख दीजिएगा, engine work between T two and T three. अच्छा अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई कर दूं तो Q two Q two cancel हो जाएंगे, ठीक है। हम कर, कर क्यों रहे वो हम अभी बताना नहीं चाहते हैं, हम वहाँ भी बताएंगे। जब हम इंजन को डायरेक्ट इसके इसके बीच में वर्क कराएंगे, ठीक है, तो इंजन किसके किसके वर्क करेगा? टी वन और टी थ्री के बीच में काम करेगा और हीट क्यू वन लेगा और क्यू थ्री को रिजेक्ट करेगा, ठीक है, वो बाद में हम बात करेंगे। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन एंड टू। तो इनको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा यहाँ पर? यहाँ आएगा Q one upon Q two into Q two upon Q three is equal to function of T one T two into function of T two T three. ये आप एफ स्क्वायर मत लिख देना, ये फंक्शन मतलब टी वन टी टू के टर्म में कोई रिलेशन है, ये हम बता रहे हैं। तो क्या मैं कह सकता हूँ Q two Q two cancel हो जाएगा, यानी कि Q one upon Q three is equal to function of T one T two into function of T two T three लिख सकते हैं। इसको इक्वेशन नंबर थ्री डाल दीजिए, ठीक है। अब मैं इस डायग्राम को रब नहीं करूंगा, दूसरा बनाऊंगा। इस इक्वेशन को अपने दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब जरा डायग्राम एक और देखिए। अब हमने एक इंजन ई थ्री मान लिया, हमने कहा एक ऐसा इंजन ई थ्री लिया है, कार्नो, कार्नो इंजन है, जो टी वन और टी थ्री के बीच में काम करता है। यहाँ से क्यू वन हीट एब्जॉर्ब करता है, डब्ल्यू थ्री वर्क कर, कर, करता है और क्यू थ्री डैश जो कि Q one minus W three वो रिजेक्ट करता है सिंक में। नाउ नीचे लिखिए लेट कैपिटल ई, ई थ्री मान लिया, अच्छा कैपिटल ई मान लो, capital E Be a reversible engine, be a reversible engine works between T1 and T3, works between T1 and T3। अच्छा Q3 लिखिए यहाँ पर, क्यों Q3 तो करेगा। Works between Q1 and Q3, so Q1 and Q3, क्या बोल रहा हूँ भाई, T1 and T3, T1 actually में वो उसमें हीट भी घुस जाती है, वो भी आ जाती है। T1 and T3, then क्या मैं Q1 अपान Q3 क्या ले सकता हूँ? देन इसको प्रूफ कर चुके हैं, Q1 अपान Q3 क्या ले सकता हूँ? ये function of T1 T3 लिखा जा सकता है, इसको T1 T3 लिखा जाएगा ना, T1 T3, इसको इक्वेशन में डाल दो 4। जरा इक्वेशन 3 को देखो, यहाँ Q1 अपान Q3 है और यहाँ भी Q1 अपान Q3 है, Q3 होगा यहाँ पर, यहाँ भी Q1 अपान Q3 है, यहाँ भी Q1 अपान Q3 है। क्या दोनों के राइट हैंड साइड इक्वल नहीं हो जाएँगे? तो अगर मैं इक्वेशन 1 और 2 से, 3 और 4 से कंपेयर करूँ, comparing equation 3 and 4, comparing, comparing equation 3 and 4, we have क्या है, function of T one T two into function of T two T three is equal to function of T one T three. ये क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। ठीक, अब सब ये डायग्राम वगैरह हम रब किए दे रहे हैं, ये वो डायग्राम बना रहे थे बेचारा पड़ा हुआ है और सब कुछ रब किए दे रहे हैं। अब, अब हमको चूँकि यहाँ पर दो स्केल लेने हैं, दो लेवल लेने हैं, 1 2 ले लो, चाहे 2 3 ले लो, चाहे 1 3 ले लो, ठीक है। हम 1 2 को अलग किए दे रहे हैं। अगर F T one T two निकालें तो क्या ये F T one T three upon F T two T three होगा? कोई दिक्कत? T one T three upon T two T three. अब ये जरा समझिएगा इसको, अब थोड़ा सा एज्यूम किया गया है। ये क्या है? टी वन टी थ्री में एक रिलेशन है, कैसा रिलेशन हमको नहीं मालूम, कोई इक्वेशन तो बन नहीं रही है। तो हमने कहा ये मान लिया कुछ ऐसी रिलेशन होगा, फाइव टी वन होगा इंटू फाइव टी थ्री होगा।
टी वन का कुछ टर्म होगा और इंटू टी थ्री का कुछ टर्म होगा, ये मान लिया गया है, ठीक है। इसी प्रकार से नीचे रिलेशन किसके किसके बीच में, टी टू टी थ्री में, तो कैसा रिलेशन होगा हमको नहीं मालूम कैसा होगा। तो हमने कहा कुछ फाई टी टू होगा और इंटू कुछ फाई टी थ्री होगा। एक्चुअली में हमको टी थ्री को गायब करना है, क्योंकि टी वन टी टू के बीच में हमको इंजन को वर्क कराना है, अपने स्केल को निर्धारित करना है, Temperature नापना है, तो हमने टी थ्री को गायब करना है। तो ये भाई साहब तो कैंसिल हो गए, तो ये क्या हो गया, function of T one T two is equal to phi T one upon phi T two, ठीक है। जरा इक्वेशन नंबर वन देखिए आप, जो function of T one T two था उसको आपने क्या लिखा था, Q one upon Q two, इसको इक्वेशन नंबर डाल दो, कोई सिक्स डाल दो। बाई इक्वेशन वन, जरा वन देखिए, जहां पर function of T one T two था वहां पर Q one upon Q two था ना, is equal to function of T one upon function of T two. Function of T one का मतलब क्या होता है, कोई Temperature, तो इस Temperature को मान लिया गया टाउ वन, इसको मान लिया गया टाउ टू, Temperature है कोई। आपको चेंज करना पड़ेगा ना, सबका नाम एक ही रख देंगे तो क्लास में शिवम खड़े हो, शिवम खड़े हो, शिवम खड़े हो, सब शिवम खड़े हो गए, तो टाउ वन मान लिया गया है, ठीक है। तो आपने ये देख लिया कि Q one upon Q two बराबर क्या है, tau one upon tau two, यानी Q one upon Q two ये मान लिया गया सब। टाउ वन बोले तो Temperature, टाउ टू बोले तो Temperature, ठीक है। इसको एक क्वेश्चन नंबर डाल लो। नाउ अगर हमको इफिशियंसी निकालना हो, efficiency eta is equal to क्या होता है, one minus Q two upon Q one होता है ना, ये Q one upon Q two होता है, Q two upon Q one होता है, तो ये नहीं हो जाएगा one minus tau two upon tau one या tau one minus tau two upon tau one. अब देखो ध्यान से, यहां पर कहीं वर्किंग सब्सटेंस का रेजिस्टेंस और वॉल्यूम कहीं आया नहीं आया, इसका मतलब आपने कितनी हीट सप्लाई की आप जानते हो, आपको इससे इसको देखना ही नहीं है। देखो ध्यान से, हमको क्या चाहिए, Q two upon Q one चाहिए, यही चाहिए ना आपको, यानी कि आपने सोर्स से कितनी हीट सप्लाई की आपको मालूम मालूम है, इसने कितना वर्क किया, कैसे वर्क किया हमको नहीं मालूम है, क्योंकि इसके अंदर जाएंगे तो इसकी गैस देखनी पड़ेगी हमको, अभी कितना वॉल्यूम चेंज हुआ, तो गैस देखेंगे तो वर्किंग सब्सटेंस हो गया, हमने देखा ही नहीं उसको, और हमने यहाँ पर जो हीट रिजेक्ट की है उसको हमको मालूम है। अब फिलहाल तो डायग्राम पहले वाला होगा ना, वन टू के बीच में क्यू वन आपने एब्जॉर्ब की, क्यू टू आपने रिजेक्ट की, ये आपको मालूम है, आपको वर्किंग सब्सटेंस को देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से इफिशियंसी निकाल सकते हैं। अब कोई भी Temperature निकालना होगा यहाँ से निकाल लेंगे, नहीं निकालेंगे तो लिखिए जरा, here Q two is equal to क्या है, here Q two is equal to, एक मिनट इसको रब कर लें तब लिखिए, Here Q two is equal to, here Q two is equal to Q one minus W, so W is equal to क्या हो जाएगा, Q one minus Q two. लिखिए, this work, this work is between the temperature T tau one and tau two. This work, this मतलब दिस वर्क नहीं, दिस मतलब इंजन, दिस का वो ब्रैकेट लोग लिख दीजिएगा इंजन। अब पता लगा तुम दिस वर्क डब्ल्यू लिख दोगे, दिस वर्क यानी कि engine between the temperature tau one and tau two means, means the temperature is measured in terms of work. Work के टर्म में आपने मेजर कर दिया, भाई Q one Q two W के टर्म में आ रहा है ना, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, work scale of temperature. ठीक है, temperature is measured in terms of work and hence this scale is known as work scale of temperature. Hence this scale is known as work scale of temperature. अब हम इसको कैसे मेजर करें, क्या करें, तो 90% बुक में यहीं पे स्टॉप कर दिया गया है, टीचर्स भी यहीं पे स्टॉप कर देते हैं, जबकि आपको यहाँ पे स्टॉप नहीं करना है, क्योंकि अभी आपको ये नहीं मालूम है कि 1 डिग्री सेंटीग्रेड या 1 डिग्री सेंटीग्रेड या सेंटीग्रेड नहीं लगेगा, 1 केल्विन, 1 केल्विन कैसे मेजर करें ये हमको नहीं मालूम है। ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे ज़रा समझिएगा। हेडिंग एक, इसकी एक सब हेडिंग डालिए, इसकी एक सब हेडिंग डालिए, मतलब इसी के अंदर चलेगा, the size of degree and zero of the absolute scale. Size of degree and zero of zero of an absolute scale, an absolute scale. देखो इसके लिए हम करेंगे क्या, हम अपने कार्नो इंजन को स्टीम, एक स्केल मान लेंगे स्टीम पॉइंट, सोर्स को क्या मान लिया स्टीम पॉइंट, और एक को मान लेंगे हम सिंक को हम मान लेंगे फ्रीजिंग। ठीक है, तो डायग्राम कैसे बनाया जाए, नीचे लिखिए the efficiency of, the efficiency of reversible engine. जब भी रिवर्सिबल कहा जाए तो याद किसकी आएगी, कार्नो साहब की। The efficiency of reversible engine is given by eta is equal to 1 minus Q two upon Q one, 1 minus Q two upon Q one is equal to 1 minus tau two upon tau one. ये एफिशिएंसी होता है।
अब हमने कहा मान लीजिए कि जो वर्किंग सब्सटेंस है आपका, जो जो इंजन है, वो दो सिस्टम के बीच में काम कर रहा है, एक स्टीम पॉइंट, एक फ्रीजिंग पॉइंट। तो लिखिए let the reversible engine, let the reversible engine operating between, operating between steam point, steam point and freezing point ना लिख करके लिखिए आइस पॉइंट, आइस पॉइंट। यानी कि अगर हम इसको इंडिकेटर डायग्राम से दिखाएँ, ये वॉल्यूम और प्रेशर के बीच में है, तो ये स्टीम पॉइंट है, ये स्टीम पॉइंट का कर्व है, और ये आपका जो है आइस पॉइंट का कर्व है। यानी यहाँ से यहाँ तक स्टीम पॉइंट है। स्टीम पॉइंट बोले तो इसका Temperature हमेशा चेंज होता रहेगा, फिक्स रहेगा, चेंज नहीं होता है। जब भी स्टेट चेंज होती है, स्टेट चेंज होती है तो वहाँ पर Temperature फिक्स रहता है। यानी ये आपका स्टीम पॉइंट है, ये आइसोथर्मल है, स्टीम पॉइंट है, और ये आपका आइस पॉइंट है, ये आपका आइस पॉइंट है। आइस पॉइंट का Temperature कितना होगा? जीरो होगा, माइनस भी हो सकता है। आइस पॉइंट हमने कहा, फ्रीजिंग पॉइंट नहीं कहा, ठीक है। इस प्रकार से हमने इस प्रकार से कर्व बना दिया ए बी सी डी, ये इसका इंडिकेटर डायग्राम हो गया, ठीक है। तो लिखो कहानी जरा थोड़ी सी, क्या लिखा, steam point and ice point and A B C D, A B C D represent the indicator diagram, represent the indicator diagram. आप जानते हैं कि इसका रिवर्सिबल डायग्राम बनता ही है, मालूम है ना, ये indicator diagram of Carnot cycle are Carnot cycle and A B and C D are respectively the isothermals. ये आइसोथर्मल होते हैं, ये आप कार्नोट में पढ़ चुके हैं, आपको याद होगा, मैं बता देता हूँ। जब वॉल्यूम चेंज हो रहा था, ऐसे चेंज हो रहा था, Temperature उसका फिक्स था, ठीक है, और जब वॉल्यूम घट रहा था तभी उसका Temperature फिक्स था। तो ये वॉल्यूम चेंज होना ये और ये घटने वाला ये वाला हो गया, ठीक है। A B and C D are isothermals for the steam point and ice point, for the steam point and ice point. और अगर इसका एफिशिएंसी निकालनी हो तो एफिशिएंसी इसकी एरिया के बराबर होता है। सो, अगर हम इसका एफिशिएंसी निकालें तो क्या मैं वन माइनस टाउ आइस अपान टाउ क्या लिखेंगे, स्टीम लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ ना। और जब इसमें हम एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो आएगा टाउ स्टीम, एस बनाए दे रहे हैं, minus tau ice upon tau steam, और ये किसके इक्वल होगा, is equal to area of A B C D, इसके एरिया के बराबर होगा। ठीक है, अब हमने क्या किया, इस इन दोनों को हंड्रेड पार्ट में ब्रेक कर लिया, ऐसे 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 ऐसे। ठीक, तो थोड़ी कहानी लिखी है यहाँ पर। Let this area, let this area is divided into hundred equal parts, तो हर एक पार्ट एक डिग्री कहलाएगा, हर एक पार्ट, अभी ना लिखिए, लिखिए let this area is divided into hundred equal parts by drawing isothermals, by drawing isothermals parallel to A B and C D. इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से इसके पैरेलल ऐसे खींच करके हमने ऐसे हंड्रेड पार्ट्स में इसको डिवाइड कर लिया। तो इसका मतलब हर एक पार्ट हंड्रेड टुकड़े किए ना आपने, मैं बॉइलिंग और फ्रीजिंग की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप इसको हंड्रेड पार्ट कर रहे हो तो हर एक पार्ट उसके सवे हिस्से को डिपेंड करेगा, नहीं करेगा, तो सौ हिस्से में से एक हिस्सा लेगा ना वो। भाई अगर इस एरिया को आपने सौ भागों में ब्रेक कर लिया तो हर एक पार्ट का एरिया एक डिग्री, जो भी एक, एक जो भी एक है, पता नहीं क्या है, इन सौ एरिया में से एक एरिया को रिप्रेजेंट करेगा ना। तो लिखिएगा the area of each part, the area of each part will correspond to one degree on the absolute scale, which will correspond to one degree to the absolute scale. तो हर एक एरिया वन डिग्री को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, लेकिन अभी हमको ये नहीं मालूम, ये मालूम हो गया वन डिग्री क्या होता है, हेडिंग क्या है, साइज ऑफ डिग्री, डिग्री का साइज मालूम हो गया कि एक डिग्री क्या होता है हमको मालूम हो गया। इसको सौ टुकड़े कर दिए तो हर एक टुकड़े का एरिया वन डिग्री को रिप्रेजेंट करेगा। लेकिन अभी एब्सोल्यूट जीरो की हम बात नहीं करेंगे। क्या यह जीरो, जीरो टेम्परेचर इसका है या आइस पॉइंट है? आइस पॉइंट का टेम्परेचर माइनस में भी हो सकता है। तो बताइए जीरो करने के लिए हमको नीचे जाना पड़ेगा, ऊपर जाना पड़ेगा, कहीं जाना पड़ेगा, किधर जाना पड़ेगा? ऊपर जाना पड़ेगा।
तो कम, कमी तो होता है टेम्परेचर।
अच्छा, अगर हम देखें ये स्टीम है, ये आइस है, तो कहीं बीच में होगा, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं कहाँ आपको जाना है, हमसे, हमें उससे कोई मतलब नहीं है।
अच्छा हाँ ठीक है।
हमको इसके नीचे, हमको इसके मतलब नहीं कहाँ पर आइस आ रहा, कहाँ स्टीम को, तो स्केल लेने थे वो ले लिया हमने। हमने कहा ऐसा है कि हमने एक, एक स्केल ड्रॉ किया, ये हमने कहा ये आपका जीरो डिग्री से जीरो डिग्री कर लिया, जीरो डिग्री जीरो केल्विन कर लिया हमने। ठीक है, तो कहानी लिखिए तब बताएँ, लिखिए We draw an isothermal below ice point. नहीं सही मैंने बोला, sorry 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 sorry, अभी दूसरी बात हम बता रहे हैं। We draw the isothermal below ice point and let L M represent zero scale. इसको जीरो स्केल माना, जीरो स्केल माइनस दो सौ तिहत्तर है भाई, जीरो इसके नीचे ही ड्रा करेंगे आप, जीरो स्केल की हम बात कर रहे हैं, सॉरी जीरो स्केल मतलब माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड के बारे में बात कर रहे हैं। वो तो आपका आइस तो माइनस सत्ताईस में ही है जब है यहाँ पर, आइस तो माइनस सत्ताईस, माइनस तीस, माइनस चालीस, हम जीरो स्केल की बात कर रहे हैं, माइनस दो सौ तिहत्तर तो नीचे जाना पड़ेगा ना आपका।
यही बोला था पहले।
नहीं तो आपने बोला वही था, लेकिन क्यों बोला था ये नहीं मालूम था।
नहीं, मुझे पता था कि Temperature कम होगा।
अच्छा लीजिए एल एम, ठीक है, वेरी गुड। क्या लिखा, we draw isothermal below ice point, let L M represent the zero scale. ये जीरो स्केल हो गया, ये जीरो स्केल हो गया, zero scale called absolute zero, called absolute zero. Then, then क्या मैं ईटा को लिख सकता हूँ one minus tau zero upon tau steam लिख सकता हूँ, और टाउ जीरो को आप जीरो कह रहे हो तो यानी कि आप one minus zero upon tau steam, क्या इसके लिए वन आ जाएगी? क्या आप कह सकते हैं कि इफिशियंसी का परसेंटेज यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आ रहा है? आ रहा है ना? अच्छा, एज टाउ की वैल्यू आपकी कैलकुलेशन के हिसाब से क्या आई है वन, सो अगर सो टाउ नहीं eta, so eta is equal to one minus Q two upon Q one में अगर आप ईटा को वन लिख देते हैं तो one is equal to one minus Q two upon Q one, तो क्या यहाँ से क्यू टू के लिए जीरो नहीं आ जाएगी? क्या सिद्ध हो रहा है कि अगर आप मान लेते हैं कि इसमें एक जीरो स्केल आ रहा है जिसका Temperature जीरो केल्विन है, तो उस केस में उस इंजन की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? हंड्रेड परसेंट हो जाएगी? नहीं हो जाएगी। और हंड्रेड परसेंट होने के केस में पूरी की पूरी हीट वो किस, किसमें कन्वर्ट कर लेगा? वर्क में। तो सिंक में ठींगा कुछ भी ट्रांसफर नहीं करेगा, जबकि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। मतलब कोई भी इंजन हंड्रेड परसेंट हीट को वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकता, यानी कि एब्सोल्यूट जीरो स्केल इम्पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है, ये Temperature नहीं हो सकता है। ये माना गया है माइनस दो सौ तिहत्तर आपने पढ़ा होगा, जिसको जीरो केल्विन कहते हैं, लेकिन ये इम्पॉसिबल है, ये हो नहीं सकता। तो नीचे लिखिए दस absolute zero at which, दस absolute zero at which no heat rejects to the sink, no heat reject to the sink and efficiency becomes hundred percent.
which is impossible, which is impossible. It means absolute zero scale is unattainable. Attain होता ना, अटेन, अनअटेनेबल, अटेनेबल, अन हो जाएगा। कोई चीज अटेन करना, A double T A I N, कोई चीज अटेन करते हैं तो अटेन लिखते हैं ना, A double T A I N, attain, unattainable, यानी एब्सोल्यूट जीरो जो है वो अटेन नहीं कर सकते। क्या कहना चाहते थे वो? वो कहते थे कि आप सिस्टम का Temperature मा-, जीरो केल्विन यानी माइनस दो सौ तिहत्तर नहीं कर सकते। कर दें तो बोले अगर कर दोगे ना, उस स्केल पे आते आते गैस का वॉल्यूम जीरो हो जाएगा, गैस का प्रेशर जीरो हो जाएगा, गैस लिक्विफाई हो जाएगी, गैस लिक्विड के फॉर्म में। अब कल्पना करिए अगर हम लोग माइनस दो सौ तिहत्तर हो गया होता नेचर का, तो नेचर पे गॉड पे डिपेंड करता है, और माइनस दो सौ तिहत्तर होता तो गैसेस के किस फॉर्म में होती, लिक्विड के फॉर्म में होती। तो लिक्विड के फॉर्म में होती तो हम लिक्विड को सांस के रूप में कैसे लेते? तो भगवान ने कोई सिस्टम बनाया होता उसके लिए बॉडी का। तो हमें यहाँ दो कटोरे ऐसे लगाए होते हैं, ऐसे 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 लटके होते हैं ऐसे, एक में लिक्विड ऑक्सीजन, एक में लिक्विड कार्बन। अच्छा किया तो लिक्विड गया अंदर, अच्छा फुर्र ऐसे गिरा, फिर ऐसे करके हमने गिरा दिया, ठीक है। अब चूंकि अगर किसी के नाक है, मान ले किसी के नहीं नाक हो तो बसूरा लगेगा ना, क्यों? ये तो अजीब लग रहा है, ऊपर ऐसे उभर आई है नाक, नहीं अजीब लग रहा है, लेकिन सबके है इसलिए उसने बड़ी अच्छी नाक है तुम्हारी। तो अगर ऐसे कटोरे होते तो लोग उसी में बड़ाई कर रहे होते, हाँ, बड़ा अच्छा कटोरा है, देखो हाँ हाँ क्या क्या नाक है, तो ऐसे होता, ठीक है। अब कल्पना करिए अगर उसमें जब जुकाम होता लोगों को तो क्या होता, नहीं मतलब कल्पना करने में क्या दिक्कत है। अगर हम माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री में रह रहे होते, अकॉर्डिंग टू केल्विन इम्पॉसिबल है, लेकिन मान लिया भगवान ने पॉसिबल कर दिया होता, गैसेस लिक्विड के स्टेट में हो, हो, होती तो हम लोग सांस कैसे लेते? तो हमारे यहाँ कटोरे कुछ लगे होते, सड़ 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 ऐसे लिक्विड जाता और धड़ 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 ऐसे लिक्विड निकलता और ऐसे यहाँ से चूता रहता, होता एक नाली भगवान बना देते, नहीं कुछ कुछ तो होता है इससे, अब, अब क्या होता हो तो ऊपर ही वाले जाने, समझ में आ गया। तो ये कहलाता है Thermodynamic Scale या Kelvin स्केल, ठीक है। आप चाहो तो जहां से ये हेडिंग डलवाई है ना, आप इसके पहले तक कर दोगे तभी नंबर पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं कॉपी चेक कर रहा हूँ तो मैं ये ज़रा थोड़ा सा एक आध नंबर कम कर सकता हूँ, ठीक। Okay, thank you.